Hello friends, welcome to my channel. तो वीडियो अपलोड करने में थोड़ा सा लेट हो गया, इसके लिए सॉरी। मगर आज जो मैं लेके आई हूँ साड़ी, वो बहुत ही खूबसूरत है और I hope आपको अच्छा लगेगा। उससे पहले ये बेडशीट देखिए, बेडशीट आपको कैसा लग रहा है आप मुझे ज़रूर बताओ। देखिए ये फाइव इंच बॉर्डर का जो है बेडशीट है, फाइव नहीं फोर है, फोर इंच है। तो ये फोर इंच इस बेडशीट का जो है किंग साइज़ बेडशीट है एंड फोर इंच का इसमें बॉर्डर है एंड बीच में सर्कल बना हुआ है, जैसे कि आप देख ही रहे हो। तो बहुत ही खूबसूरत है। बेडशीट तो है ही, मगर मैं इसमें इसलिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि आप लोगों ने बोला था कि बेडशीट के ऊपर भी वीडियो बनाइए, तो वीडियो में मैं साड़ी के साथ साथ बेडशीट भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ डिज़ाइन। तो चलिए, हालांकि मैं साड़ी पहले से रखी हुई और ये वो साड़ी है, इसका बॉर्डर मैंने बहुत पहले आउटलाइन आपके साथ जो मैंने स्केच किए किए थे वो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अब है क्या कि साड़ी कंप्लीट हो चुकी है, तो आप लोगों को भी जो ये देखना था कि कंप्लीट होने के बाद ये साड़ी कैसी लगेगी, तो ये कंप्लीट होने के बाद मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो I hope ये भी आपको अच्छा ही लगेगा। तो जैसा कि देख रहे थे कि पिछले वीडियो में मैंने डाला था, सिर्फ इसका स्केचिंग हुआ था, कलर नहीं भरा गया था। अभी क्या है, ये पूरा कलर भर के एकदम से तैयार है। साड़ी का कलर भी बहुत खूबसूरत लग रहा है, मेहंदी ग्रीन है। तो चलिए मैं इसको खोल के आपको दिखा देती हूँ कि इसका डिज़ाइन कैसा बन के आया आंचल का। तो दिखाने से पहले बता देती हूँ कि इसका बॉर्डर जो है फाइव एंड हाफ इंच का है एंड आंचल जो बना हुआ है एक मीटर वन पॉइंट फाइव मीटर में बना हुआ है इसका आंचल। तो मैं इसको खोल के दिखा देती हूँ। बना दिखाने से पहले बता दूँ कि इसमें जो मैंने बनाया है वो रास है, जैसा कि आप देख ही रहे हो, पूरा रास बना हुआ है पूरा आंचल में। देखिए ये कृष्ण जी हैं, साथ में जो है साइड में सर्कल में ये गोपियाँ का रास बना हुआ है। तो थीम इसका आंचल का रास है, देखिए पूरा में। ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है देखने में। अगर दूर से आप देखोगे तो आंचल का लुक कुछ ऐसा आ रहा है, जैसे आप साइड में देख ही रहे हो, चारों कोने पे Krishna Radha है, चारों कोनों कोने पे राधा कृष्ण बना हुआ है एंड सेंटर में भी राधा कृष्ण ही बना हुआ है। कलर कॉम्बिनेशन भी आप देख रहे हो बहुत ही खूबसूरत दिया गया है, सब मिला मिला के पिंक भी यूज़ किया गया है इसमें, कमल को हाईलाइट करने के लिए पिंक का यूज़ किया गया है। देखिए, और उस पहले भी वीडियो में मैंने दिखाया था कि साड़ी में टसल भी बना हुआ है नीचे से, तो आंचल और भी निखर के आ रहा, सुंदर दिख रहा है टसल की वजह से। ये बीच सेंटर में राधा कृष्ण।
मुझे जो भी डिज़ाइन पसंद आते हैं और जो भी बनाती हूँ मैं और मुझे खुशी मिलती है बनाने में, वो आपके साथ मैं ज़रूर कोशिश करती हूँ शेयर करूँ। तो ये साड़ी मुझे बहुत ही पसंद आया और बनने के बाद बहुत ही खूबसूरत दिख रहा था, तो सोची कि आपके साथ शेयर कर दूँ। अगर मेरे बनाए हुए डिज़ाइंस आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपके कमेंट मेरे लिए बहुत मायने रखते हैं और पढ़ के मैं बहुत खुश भी होती हूँ। तो प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको ये डिज़ाइंस कैसे लगे। देखिए पूरा एकदम बॉर्डर आंचल एकदम खिला खिला दिख रहा है, जैसे कि देखिए इस तरह से पूरा दिख रहा है। और मैं सच बोलूँ तो ये वीडियो से ज़्यादा ये यहाँ रियल में खूबसूरत दिख रहे हैं। पता नहीं वीडियो में मेरा पिक्चर क्वालिटी कुछ ऊपर नीचे हो रहा है, बट ऐसे में देखिए रियल में कितने खूबसूरत लग रहा है। बहुत ही ज़्यादा ही मुझे ये पसंद आया है। और जब भी आप वर्क करो ना तो कलर कॉम्बिनेशन के साथ साथ रंगनी और कचनी का भी बैलेंस करना बहुत ज़रूरी होता है, तब भी आपका वर्क जो है निखर के आएगा। तो आप देख ही रहे हो इसमें मैंने रंगनी और कचनी दोनों डाला है, सिंगल नहीं डाला है, दोनों डाला है। और ऊपर का बॉर्डर भी आप देख रहे हो। और कलर जो भी आप यूज़ करते हो तो मिक्स कर मिक्स करके जो है डालिए कि कोई जो है जैसे कि येलो आप देख रहे हो, इसमें मैंने येलो का जो मैंने डाला है रंगनी में यूज़ किया है वो हाईलाइट हो रहा है। तो साड़ी का कलर जो भी उठाते हैं उसके साथ कलर का मैचिंग होना बहुत ज़रूरी है। ये नहीं कि आप सारे साड़ी जो भी कलर है आप ये कलर वो कलर यूज़ कर लोगे, नहीं, जो निखरता है जिस साड़ी के साथ जो कलर आप वही डालो, फिर साड़ी का जो है बनने के बाद ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में, वो निखर के आएगा कलर कॉम्बिनेशन। देखिए इस तरह से। और बॉर्डर भी आप देख रहे हो, जो बॉर्डर में मैंने डाला है मोड़, वही मैंने आंचल के किनारे पे ऊपर से भी और नीचे की तरफ से भी आ, सेम मोड़ डाला है बॉर्डर का ही, ताकि वो आंचल में और खूबसूरत दिखे। बूटी भी आप देख रहे हो जो है घड़ा का बूटी डाला गया है, जो सर्कल के अंदर जो बैठी हुई हैं गोपियाँ लेके, उसी से मैच करता हुआ बूटी डाला गया है। देखिए अब मैं आपको पूरा साड़ी ही जो है खोल के दिखा देती हूँ। देखिए पूरा साड़ी में बूटी भी आप देखिए, तीन दो का बूटी मैंने डाला है पूरे साड़ी में, वो और भी सुंदर लग रहा है देखने में। देखिए पूरा साड़ी में बॉर्डर का भी लुक कितना खूबसूरत आ रहा है। देखिए पूरा साड़ी सेम वर्क है। और हाँ, एक बार एक बात और मैं शेयर करना चाहती हूँ कि आप जब भी कलर करते हो ना या रंगनी भरनी तो बहुत केयरफुली कीजिए। जैसे कि आप देख ही रहो यहाँ पे थोड़ा सा स्पॉट आ गया है और जब भी कलर लगता है कहीं पे तो उसको हम नहीं छुड़ा पाते हैं क्योंकि वो हटता ही नहीं है। तो थोड़ा सा केयरफुल होके आप वर्क कीजिए। और इस पर आप पानी वगैरह यूज़ कर नहीं सकते हो, तो केयरफुल ही होके आप ये करो, केयरफुली कोई भी कलर भर रहे हो तो थोड़ा सा देखिए मोड़। और साड़ी से कलर, साड़ी के कलर से एकदम से मैच करता हुआ जो है निखरने वाले कलर भी इस पर डाले गए। अब मैं आपको ब्लाउज़ दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये ब्लाउज़ का जो है बाजू है, बाजू के ऊपर ये बॉर्डर है, बॉर्डर के ऊपर ये सर्कल डाला गया है। दोनों बाजू पे सेम डिज़ाइन है। देखिए इधर एक साइड से सेम डिज़ाइन। और यहाँ मैं एक और बात आपको बता देना चाहती हूँ कि ब्लाउज़ जो बनाते हो आप लोग, तो ब्लाउज़ इस तरफ और उस तरफ मत ले लीजिए। ऐसे में देखिए, जैसे मैंने बनाई है ना, एक साइड से मैं बाजू निकाली हूँ और नीचे की तरफ से कमर के साइड से मैंने ये जो है बैक साइड का बनाया। इस साइड से अगर आप बनाओगे तो थ्री क्वार्टर बाजू जब बनाते हो ना आप, इजीली निकल जाएगा। अगर दोनों छोर पे आप बना देते हो, इस साइड ऊपर नीचे करके, जैसे कि इस साइड बाजू हो गया, देखिए इस साइड बाजू हो गया, और उस छोर पे अगर आप बैक साइड का बना देते हो तो क्वार्टर बाजू बनाने में बहुत दिक्कत होती है। तो आप इस बात का भी ध्यान रखो कि बाजू इधर से बनाएंगे और बैक साइड इधर से बनाएंगे, ठीक है। और बैक साइड पे आप देख रहे हो बॉर्डर का ही मैंने मोड़ उठा के बैक साइड पे भी डाला है ताकि और वो साड़ी जो है सुंदर दिखे बनने के बाद, ब्लाउज के साथ मैचिंग मैचिंग लगे। देखिए पूरा साड़ी जो है इसी तरह बनाया गया है। और आपको ये डिज़ाइन कैसे लगे वो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर बनवाना चाहते हैं आप तो उसके लिए भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप वहाँ से मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। देखिए पूरा साड़ी मैं एक बार और आपको जल्दी जल्दी दिखा देती हूँ। देख लीजिए इस तरह से पूरा साड़ी वर्क बना हुआ है। देखिए देखिए पूरा साड़ी ही सेम टू सेम बॉर्डर आया हुआ है। और यहाँ आप देख रहे हो कि नीचे का ही बॉर्डर से मैच करता हुआ आंचल के ऊपर भी डाला गया है। ऊपर का बॉर्डर कुछ इस तरह से है। ऊपर का बॉर्डर का चौड़ाई लगभग तीन इंच है। मैं जितना भी दिखा रही हूँ नीचे का बॉर्डर उसका भी माप मैं आपको बता रही हूँ, आंचल का भी और ऊपर के बॉर्डर का भी माप मैं बता देती हूँ। ब्लाउज एक मीटर में बना हुआ है। देखिए ऊपर का बॉर्डर तीन इंच का है। देखिए आंचल में फिर से एक बार आपको दिखा देती हूँ। देखिए तो पूरा साड़ी इस तरह से बना हुआ है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और हाँ, अगर आपको ये पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आपके, आपको पेंटिंग से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है मन में तो वो भी आप मुझे व्हाट्सएप के थ्रू पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि मैं उसका जो है आंसर दे पाऊँ। और तो उम्मीद करती हूँ कि जो भी आपने मेरे वीडियो से सीखा है वो अच्छे से कर रहे होंगे। और जो भी सवाल है वो भी आप मुझसे पूछो कलर के बारे में, जो भी आपको प्रॉब्लम हो रही है तो मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आपको मैं उसका जवाब दूँ। तो पूरे वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।